अगर आपका Employer E P S यानी कि employee pension scheme के अंदर कंट्रीब्यूट करता है, जो कंट्रीब्यूशंस आपकी प्रोविडेंट फंड कंट्रीब्यूशन का ही पार्ट होती हैं, तो ये वीडियो आपके लिए एप्लीकेबल है, जहां हम जानने की कोशिश करेंगे कि कितनी कंट्रीब्यूशन के ऊपर आपको कितना पेंशन का अमाउंट मिलने वाला है, रिटायरमेंट के ऊपर आपकी पेंशन कितनी बनेगी और क्या क्या पैरामीटर है जो आपकी पेंशन को डिफाइन करते हैं। नाइनटीन नाइंटी फाइव में गवर्नमेंट ने employee provident fund and miscellaneous act को मॉडिफाई करके employee pension scheme को इंट्रोड्यूस किया था, जिसे popularly E P S ninety five भी कहते हैं। इस E P S scheme के अंदर बहुत सारे पैरामीटर डिफाइन है और फॉर्मुला भी दिया गया है कि आपकी पेंशन कितनी मिलने वाली है, उसको आप कैलकुलेट कर सके। तीन पैरामीटर के ऊपर डिफाइन होता है ये पेंशन का अमाउंट, क्या है वो तीन पैरामीटर और क्या है डिटेल, कितनी मिनिमम कितनी मैक्सिमम आपको पेंशन मिल सकती है, इस सभी को जानेंगे आज के वीडियो में। मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं every paisa matters. चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। E P S के अंदर कितनी पेंशन आपको मिल सकती है, इसके फॉर्मूले पर नजर डालने से पहले ये देखने की कोशिश करते हैं कि मिनिमम पेंशन कितनी मिलेगी और मिनिमम सर्विस ड्यूरेशन क्या होनी चाहिए पेंशन के लिए एलिजिबल होने के लिए। मिनिमम पेंशन आज की डेट में एक हजार रुपये है और मिनिमम सर्विस ड्यूरेशन है दस साल। अब ये दोनों के अंदर थोड़ा सा कैच है, उसके ऊपर नजर डालते हैं। देखिए, मिनिमम पेंशन एक हजार रुपए की है, जिसको गवर्नमेंट के पास काफी रिव्यू पिटीशन दी है कि इसको बढ़ा देना चाहिए, लेकिन वो अभी तक कोई भी इसके ऊपर डिसीजन नहीं लिया गया है। मिनिमम सर्विस ड्यूरेशन दस साल मैंने कहा है, लेकिन एक्चुअली में नौ साल छह महीने एक दिन है। इसका रीजन ये है कि जो आपकी सर्विस ड्यूरेशन होती है उसको गवर्नमेंट राउंड ऑफ कर देती है डिपेंडिंग अपॉन छह महीने इधर है या छह महीने उधर है। एग्जाम्पल के लिए अगर आपने नौ साल पाँच महीने काम किया है तो गवर्नमेंट कहती है कि एक्चुअली में हम इसको ड्यूरेशन मानेंगे नौ साल का, और अगर आपने नौ साल छः महीने एक दिन काम किया है तो हम उसको ड्यूरेशन मानेंगे दस साल का। तो आपकी मिनिमम ड्यूरेशन ऑफ सर्विस जो है वो एक्चुअली में नौ साल छः महीने एक दिन से अगर ज़्यादा होगी तो आप पेंशन के लिए एलिजिबल हैं। नॉर्मल तरीके से पेंशन लेने के लिए अट्ठावन इयर्स की एज होना ज़रूरी है, लेकिन उससे पहले भी पेंशन मिल सकती है कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस के अंदर, मगर उसको हम इस वीडियो में कवर नहीं करेंगे। फॉर्मूला E P S की कैलकुलेशन के लिए क्या यूज होता है आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, जहां पे आप देखेंगे दो पैरामीटर यूज हो रहे हैं और तीसरा एक कांस्टेंट पैरामीटर है। सबसे पहला है आपकी सैलरी, दूसरा है ड्यूरेशन ऑफ सर्विस और तीसरा है नंबर सेवेंटी। इन तीनों पैरामीटर के ऊपर आप एक एक करके नजर डालते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं सैलरी की। सैलरी का अमाउंट तीन कंपोनेंट से डिफाइन होता है, बेसिक, डी ए और रिटेंशन अमाउंट। लास्ट साठ महीने की सैलरी को लिया जाता है और उसका एवरेज निकाला जाता है और उसके बाद जो अमाउंट निकल के आता है उसे हम पेंशनेबल सैलरी बोलते हैं। साठ महीने की वैल्यू को ले रहे हैं। एक सितंबर दो हज़ार चौदह से पहले बारह महीने की एवरेज सैलरी ली जाती थी, लेकिन एक सितंबर दो हज़ार चौदह को अमेंडमेंट लाए थे जहां पे कहा था कि लास्ट साठ महीने की सैलरी को कैलकुलेट करके उनका उसका एवरेज कैलकुलेट करके आपकी पेंशनेबल सैलरी की वैल्यू डिटरमाइन की जाएगी। इस फॉर्मूले को हाल ही में सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट ने भी वैलिड कहा है, यानी कि आज की डेट में अगर आप कैलकुलेट करते हैं तो आपको लास्ट सिक्सटी मंथ्स की वैल्यू निकालनी है आपकी सैलरी की और उसका एवरेज लेना है। कुछ एग्जाम्पल की मदद से इसको बेटर समझने की कोशिश करते हैं। मानते हैं कि रिटायरमेंट से पाँच साल पहले आपकी सैलरी थी बारह हज़ार रुपये और रिटायरमेंट से तीन साल पहले ये अमाउंट बढ़ के चौदह हज़ार रुपये हो गया, जो कि आपकी रिटायरमेंट तक एप्लीकेबल था। अब अगर हम इन सभी सैलरीज को टोटल करते हैं तो हमारे पास वैल्यू आती है सिक्सटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ और अगर हम इसकी एवरेज निकालते हैं तो अमाउंट निकल के आता है thirteen thousand two hundred rupees. ये अमाउंट यूज होता है पेंशन के फॉर्मूले में आपकी पेंशनेबल सैलरी की जगह पे।
एक और इसके वेरिएशन के ऊपर नज़र डालते हैं। मानते हैं कि रिटायरमेंट से पाँच साल पहले आपकी सैलरी थी बारह हज़ार रुपये, जो कि रिटायरमेंट से तीन साल पहले बढ़ के हो गई चौदह हज़ार रुपये और रिटायरमेंट से एक साल पहले ये बढ़ के हो गई सोलह हज़ार रुपये। इस केस में आपका टोटल आता है सिक्सटी एट थाउजेंड रुपीज़ और पेंशनेबल सैलरी की वैल्यू निकल के आती है thirteen thousand six hundred rupees. लेकिन यहाँ पे एक कैच है, जो सोलह हज़ार रुपये का अमाउंट है उसको एक्चुअली में रिड्यूस करके पंद्रह हज़ार रुपये कर दिया जाता है, क्योंकि E P S twenty fourteen की अमेंडमेंट कहती है कि मैक्सिमम पेंशनेबल सैलरी आप पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं ले सकते हैं। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दी है कि एक ऑप्शन है जहां पे ये पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा के अमाउंट को भी कंसिडर किया जा सकता है, लेकिन इसको वीडियो में आगे कवर करेंगे। तो अगर हम मॉडिफाइड वर्जन के ऊपर नजर डालते हैं तो, तो पहले दो साल की सैलरी मानी जाती है बारह हज़ार रुपये, उसके बाद के दो साल की सैलरी मानी जाती है चौदह हज़ार रुपये और लास्ट की सैलरी मानी जाती है पंद्रह हज़ार रुपये। इन सब का टोटल आता है सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ और हम इनके एवरेज निकालते हैं तो वैल्यू निकल के आती है thirteen thousand four hundred rupees, जो वैल्यू आपकी पेंशनेबल सैलरी के लिए यूज होती है और जिसके बेस पे आपकी पेंशन की कैलकुलेशन होती है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं सर्विस ड्यूरेशन की। जैसा कि वीडियो में शुरू में बताया था, मिनिमम ड्यूरेशन ऑफ सर्विस की अगर हम बात करते हैं तो वो है दस साल, लेकिन मैक्सिमम ड्यूरेशन ऑफ सर्विस है थर्टी फाइव ईयर्स, यानी कि थर्टी फाइव ईयर्स से ज़्यादा का वैल्यू आप यहाँ पे नहीं डाल सकते हैं। मगर यहाँ पे भी एक कैच है, एक्चुअली में वो कैच अच्छा है और क्या है चलिए आप उसके बारे में जानते हैं। Employee pension scheme के अंडर अगर आपने बीस साल तक कंट्रीब्यूशन किया है या फिर आप इसके बीस साल तक मेंबर रहे हैं तो आपको प्लस टू का फायदा मिलता है। क्या कहने का मतलब है इसका? बेसिकली मान लीजिए कि आपने टोटल बाईस साल के लिए सर्विस करी है तो आप इस फॉर्मूले के अंदर बाईस की वैल्यू नहीं डालेंगे, यहाँ पे आप प्लस टू वैल्यू करके डालेंगे, यानी कि ये वैल्यू हो जाएगी ट्वेंटी फोर। अगर आपने थर्टी ईयर्स तक सर्विस करी है तो यहाँ पे ये वैल्यू आएगी थर्टी टू, और अगर आपने थर्टी फाइव ईयर्स तक सर्विस करी है तो यहाँ वैल्यू थर्टी सेवन नहीं आएगी, यहाँ पे वैल्यू स्टिल थर्टी फाइव आएगी, क्योंकि मैक्सिमम वैल्यू इसकी अलाउड जो है वो थर्टी फाइव है। इसीलिए कहा जाता था क्योंकि मैक्सिमम जो अमाउंट ऑफ सैलरी है वो कंट्रीब्यूशन के लिए फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़, जैसा हमने आपको पहले समझाया, अगर हम फिफ्टीन थाउजेंड यहाँ पे लेके चलते हैं, इंटू करते हैं थर्टी फाइव डिवाइड बाय करते हैं सेवेंटी, तो आपके पास वैल्यू निकल के आती है सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। इसीलिए कहा जाता था कि मैक्सिमम पेंशन अलाउड जो है वो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड है। लेकिन जैसा मैंने कहा कि हाल ही के सुप्रीम कोर्ट जजमेंट में एक ऑप्शन दिया जा रहा है, जो लोग फर्स्ट सितंबर ट्वेंटी फोर्टीन से पहले E P S के अंदर कंट्रीब्यूट करते थे उनको चार महीने की विंडो मिलेगी कि वो ऑप्ट इन कर सकते हैं ज़्यादा पेंशन के लिए, और उसके अकॉर्डिंगली जो उनका एक्चुअल अमाउंट में कंट्रीब्यूट कर रहे होंगे उसी के हिसाब से लास्ट साठ महीने का एवरेज लेके एक्चुअल पेंशन को कैलकुलेट किया जाएगा। तीसरा पैरामीटर है कांस्टेंट सेवेंटी, तो उसके बारे में बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप पहले दोनों पैरामीटर्स को चेंज करके अपने पेंशन के अमाउंट को कैलकुलेट कर सकते हैं। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने ट्वेंटी फोर्टीन अमेंडमेंट के बारे में एक जजमेंट पास किया है जिसके बेस के ऊपर आपकी पेंशनेबल सैलरी के ऊपर इंपैक्ट पड़ सकता है। क्या है वो जजमेंट, आपकी उसकी डिटेल इसमें और इस वीडियो में देख सकते हैं। अगर आपके कोई सवाल या सुझाव है तो नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलेगा। जल्दी आएंगे एक और वीडियो लेके, तब तक के लिए बचाते रहें, कमाते रहें, because every paisa matters.